Headlines Bihar देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ प्रियांक सौरभ। लालू प्रसाद यादव क्या अब जेल से बाहर आएँगे? लगातार बीमार चल रहे हैं और उनका इलाज दिल्ली के एम्स में किया जा रहा है। पिछले दिनों उन्हें रांची रिम्स से दिल्ली एम्स में रेफर किया गया, वहाँ पर उनका इलाज चल रहा है। हालत में थोड़ा सा सुधार भी हुआ है, लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर आ गई है उनकी रिहाई को लेकर। जहाँ एक तरफ लोग राष्ट्रपति को खत लिख रहे हैं, वहीं अब लालू प्रसाद यादव के तरफ से Ranchi High Court में एक बार फिर से आवेदन दिया गया है। ये कहा गया है कि उन्हें जल्द से जल्द रिहाई दी जाए, उन्हें जमानत दी जाए। दुमका कोषागार मामले में जमानत देने की एक बार फिर से मांग की गई है और इसके लिए उन्होंने दस्तावेज जो है वह जमा कर दिया है। तो पिछले सुनवाई में ये कहा गया था कि अगर आपने आधी सजा पूरी कर ली है तो दस्तावेज जमा करे। फरवरी के पहले सप्ताह में 8 फरवरी को उनकी आधी सजा पूरी हो रही है। 42 महीने 23 दिन पूरा हो रहा है और ऐसे में अब उन्होंने ये मांग किया है कि इस पर जल्द से जल्द सुनवाई हो, क्योंकि सुनवाई तो बीते कई बार हो चुकी है बीते दिनों, लेकिन इस पर अब तक कोई फैसला नहीं हुआ। 4 में से 3 मामलों में अब तक जमानत मिल चुकी है और दुमका कोषागार मामले में जमानत का इंतजार है। जैसे ही इस मामले में जमानत मिलेगी वो जेल से बाहर होंगे। और एक तरफ जहाँ उनकी तबीयत बहुत ज्यादा बिगड़ गई, उसके बाद उन्हें एम्स ले जाया गया है। परिवार के लोग, उनके समर्थक अब खत लिख रहे हैं राष्ट्रपति को कि उन्हें जमानत दी जाए। और एक तरफ अब लालू प्रसाद यादव ने अपना दस्तावेज जमा कर दिया है Ranchi High Court में जमानत को लेकर कि जल्द से जल्द सुनवाई हो। 5 फरवरी को सुनवाई करने की मांग कर रहे हैं और बताया गया है कि तबीयत अत्यधिक खराब होने की वजह से, अत्यधिक उम्र हो जाने की वजह से और आधी सजा काट लेने की वजह से उन्हें जमानत दे दी जाए। तो इन सब आधार पर उन्हें जमानत देने की बात बीते काफी समय से की जा रही है। जितने भी मामले थे अलग-अलग कोषागार के मामले में उन्हें जमानत मिल चुकी है और अब बस बचा हुआ है तो दुमका कोषागार मामला, जिसमें 7 साल की सजा हुई थी और अब 42 महीने 23 दिन की सजा उन्होंने पूरा कर लिया है। और 5 फरवरी को वो सुनवाई की मांग कर रहे हैं ताकि 8 फरवरी को जैसे उनकी सजा पूरी हो उन्हें जमानत दे दी जाए। तो लगातार उनकी जमानत को लेकर चर्चाएँ चल रही है। वहीं अब Ranchi High Court में यह दस्तावेज जमा कर दिया गया। अब देखने वाली बात होगी कि क्या अब जल्द से जल्द लालू प्रसाद यादव को बेल मिलती है, क्या लालू प्रसाद यादव जेल से बाहर आएंगे? लगातार हम नजर बनाए हुए हैं उनके स्वास्थ्य को लेकर। स्वास्थ्य जो है वह बहुत ही ज्यादा खराब है, कई गंभीर बीमारियों से जूझ रहे हैं और ऐसे में उन्हें एम्स रेफर किया गया। एम्स में उनका इलाज चल रहा है। साथ में राबड़ी देवी भी हैं, तेजस्वी यादव भी हैं और बिहार में तमाम लोग उनके जल्द स्वस्थ होने की कामना कर रहे हैं। बने रहे Headlines Bihar के साथ। जो कुछ भी नए अपडेट्स आएंगे तमाम अपडेट्स Headlines Bihar आप तक पहुंचा रहा है। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।